Hello everyone, welcome to my channel. तो आ चुके हैं एक नए रेसिपी के साथ। आज हम बनाएंगे पालक वाला दाल, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान तरीके से। तो बने रहिए वीडियो के साथ और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो आइए हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। एक बारीक कटे हुए प्याज, चार हरी मिर्च बारीक कटे हुए, एक इंच अदरक और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ बारीक कटे हुए और थोड़े से हरा लहसुन। और दाल को हम पहले से ही बना चुके हैं। ये अरहर की दाल है, आप अरहर की दाल में बनाएं या मूंग के दाल में भी बना सकते हैं। इसको हम पालक को डाल देंगे और दो सीटी आने तक कुक करेंगे। कुकर को लगा देंगे। अरहर का दाल पहले से कुक कर लिया है मैंने। जब तक दाल हमारा तैयार होगा तब तक हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं तड़का देने के लिए। तो ये दो से तीन चम्मच कुकिंग ऑयल और इसमें डालेंगे हम जीरा आधी चम्मच। आप चाहे तो जीरा को अलग से भी फ्राई दे सकते हैं। और बारीक कटे हुए अदरक, बारीक कटे हुए लहसुन और हरा लहसुन बारीक कटे हुए और मिर्च अब डालेंगे हरी मिर्च और इन सबको अच्छे से जला लेंगे। थोड़ा सा जला के फिर हम इसमें अब डालेंगे प्याज बारीक कटे हुए और प्याज को हल्का ब्राउन होने तक हमें भूनना है। चलाते रहेंगे नहीं तो जल जाएगा। ये बहुत ही आसान तरीका है दाल बनाने का और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो ये हमारा ब्राउन कलर आ चुका है। अब इसमें हम कटे हुए टमाटर डाल देंगे, एक बारीक कटे हुए टमाटर, और मसाले को अच्छे से भूनना है। थोड़ा सा कलर के लिए हल्दी डालेंगे और इसको भूनेंगे। और टमाटर गलने के लिए हम हल्का सा नमक इसमें डालेंगे, क्योंकि दाल में तो नमक है ही, बस टमाटर नहीं गले उसके लिए आप डाल सकते हैं। तो थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे कि टमाटर हमारा अच्छे से गल जाए। अब इसको चलाते रहना है। गैस का फ्लेम लो कर देंगे। तो ये हमारा एकदम प्याज तैयार हो चुका है। अब आइए हम दाल दाल भी हमारा एकदम रेडी हो चुका है। अब चलिए दाल को हम तड़के में लगाते हैं। इसमें डालेंगे हम ये दाल। अब इसको हम दो मिनट तक पकाएंगे। ये बहुत ही टेस्टी दाल है गाइस, बहुत ही जल्दी बन जाता है। अब दो मिनट तक हम इसको गैस का फ्लेम हाई करके पकाएंगे। और इसमें हम डाल देंगे अब एक चम्मच देसी घी। इससे बहुत अच्छा स्वाद आ जाता है और खुशबू भी आता है। तो अब हमारा दाल हो गया है तैयार। तो आइए अब हम इसको सर्व करते हैं।
ये हमारा दाल एकदम रेडी हो चुका है। ये बहुत ही टेस्टी दाल है गाइस। तो अगर रेसिपी कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and thank you.